नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
दुनिया के कई देशों में कोरोना संक्रमितों की संख्या बढ़ रही है। देश की राजधानी दिल्ली में भी संक्रमितों की संख्या में हो रही लगातार बढ़ोतरी देश के लिए चिंता का कारण है। दिल्ली में कोरोना संक्रमितों की संख्या नए रिकॉर्ड बना रही है। पिछले दिनों के आंकड़ों पर गौर करें तो पाए गए कि हर दिन पाँच हज़ार से अधिक मामले सामने आए हैं। दिल्ली में लगातार बढ़ते मामले को लेकर केंद्र भी चिंतित है। दिल्ली में कैसे कोरोना पर नियंत्रण किया जाए, इसे लेकर गृह मंत्रालय ने सोमवार को बैठक बुलाई है। बता दें कि इस बैठक में हर अहम मुद्दे पर चर्चा होगी। झारखंड मौसम विभाग के अनुसार राजधानी रांची सहित आसपास के इलाकों में अगले पाँच दिनों तक मौसम साफ रहने का अनुमान है। वहीं विभाग की माने तो इस दौरान आसमान में बादल नहीं रहेंगे। आगामी चार और पाँच नवंबर को धुंध और कोहरा का प्रभाव रह सकता है। अगले सात दिनों में शहर के न्यूनतम तापमान में एक डिग्री सेल्सियस की गिरावट हो सकती है। अधिकतम तापमान में भी कमी के आसार हैं। झारखंड के कृषि मंत्री बादल पत्रलेख आसनसोल जाकर कराया सीटी स्कैन। दो दिन पहले सड़क दुर्घटना में चोटिल हुए झारखंड के कृषि, पशुपालन एवं सहकारिता मंत्री बादल पत्रलेख ने शनिवार को पश्चिम बंगाल के आसनसोल जिला में जाकर अपना सीटी स्कैन करवाया। डॉक्टरों ने थोड़ी देर में उन्हें रिपोर्ट दे दी। डॉक्टरों से रिपोर्ट लेने के बाद श्री बादल पत्रलेख झारखंड लौटे। झारखंड के इकसठ हजार शिक्षकों ने दीक्षा पोर्टल के माध्यम से लिया प्रशिक्षण। शिक्षकों का दीक्षा ऐप पर ऑनलाइन शिक्षण प्रशिक्षण कार्यक्रम जारी है। भारत सरकार द्वारा नब्बे दिनों का दीक्षा पोर्टल पर प्रशिक्षण कार्यक्रम चलाया जा रहा है। इसी दिशा में प्रदेश के इकसठ हजार शिक्षकों ने प्रथम चरण का प्रशिक्षण पूरा कर लिया है। बता दें कि उनासी हजार शिक्षकों ने अपना रजिस्ट्रेशन करवाया था। शिक्षकों द्वारा प्रशिक्षण पूरा करने पर उनके बीच एक सर्वे किया जाएगा। सर्वे में पचास फीसद प्रश्नों का सही जवाब देने वाले शिक्षकों को भारत सरकार द्वारा प्रमाण पत्र दिया जाएगा। बीस हजार भूमिहीन आदिवासियों को वन पट्टा देगी सरकार। राज्य के आदिवासी के बीस हजार से अधिक भूमिहीन लोगों को सरकार वन पट्टा देगी। मुख्यमंत्री hemant Soren ने कल्याण विभाग को इससे संबंधित प्रस्ताव तैयार करने का निर्देश दे दिया है। सीएम hemant Soren ने दुमका में भूमिहीन आदिवासियों को वन पट्टा देने का ऐलान भी किया है। सूत्रों के अनुसार इससे संबंधित प्रस्ताव जल्द ही कैबिनेट में रखा जाएगा और स्वीकृति मिलने के बाद उनतीस दिसंबर को हेमंत सरकार के एक साल पूरा होने के मौके पर वन पट्टा दिया जाएगा। हालांकि कोशिश की जा रही है कि राज्य स्थापना दिवस पंद्रह नवंबर से ही इसकी शुरुआत कर दी जाए। रांची उपायुक्त ने वैक्सीन वितरण और रख रखाव को लेकर दिए दिशा निर्देश। रांची के उपायुक्त छवि रंजन ने शनिवार को कोविड 19 से बचाव के लिए संभावित वैक्सीन के वितरण और रख रखाव को लेकर जिला टास्क फोर्स के साथ बैठक की। बैठक में कोविड 19 के संभावित वैक्सीनों को देखते हुए कोल्ड चेन पॉइंट तैयार करने पर चर्चा की गई। उपायुक्त ने कोल्ड चेन मैनेजमेंट, डाटाबेस संधारण तथा अन्य महत्वपूर्ण आंकड़ों के संधारण की समीक्षा करते हुए सिविल सर्जन को आवश्यक दिशा निर्देश दिए।
झारखंड के आदिवासी शासकों के कार्यकाल और स्थानीय शासन व्यवस्था पर होगा शोध। झारखंड के जनजातीय शासकों, राजाओं के शासनकाल और उनके कार्यकाल पर शोध किया जाएगा। शोध से यह पता लगाया जाएगा कि शासकों के स्थानीय शासन की व्यवस्था क्या थी, पड़हा राजा जैसी शासन व्यवस्था शुरू करने की मंशा क्या थी और इसमें शासकों की भूमिका कैसी थी। झारखंड सरकार ने डॉक्टर रामदयाल मुंडा जनजातीय कल्याण शोध संस्थान को यह दायित्व दिया है, जिन पर शोध किया जाए। झारखंड हाई कोर्ट के सभी मामलों की जानकारी घर बैठे ई कोर्ट सर्विस ऐप से। झारखंड हाई कोर्ट में किसी भी मामले की जानकारी अब घर बैठे मिल जाएगी। हाई कोर्ट ने इसके लिए अपना ऐप जारी किया है, जिसे ई कोर्ट सर्विस नाम दिया गया है। ऐप में कोर्ट में लंबित मामलों की जानकारी से लेकर कई साल पुराने मामले के आदेश भी उपलब्ध हैं। केस की तिथि, अंतिम और अगली सुनवाई समेत अंतरिम आदेश की भी जानकारी उपलब्ध है। एकता दिवस पर राज्यपाल ने सरदार पटेल को याद किया, डीजीपी ने ली परेड की सलामी। सरदार वल्लभ भाई पटेल की जयंती को राष्ट्रीय एकता दिवस के रूप में मनाया गया। इस दौरान झारखंड की राज्यपाल द्रौपदी मुर्मू ने सरदार पटेल को याद किया, उनके चित्र पर माल्यार्पण किया। दूसरी तरफ रांची के डोरंडा स्थित जैप ग्राउंड में सुरक्षा बलों की ओर से भव्य कार्यक्रम का आयोजन किया गया। इसमें सुरक्षा बल के जवानों ने परेड किया, वहीं डीजीपी ने परेड की सलामी ली। इस दौरान मौके पर जैप कमांडेंट अनीश गुप्ता भी मौजूद रहे। दसवीं बारहवीं एग्जाम 2021 चार नवंबर तक भरे रजिस्ट्रेशन फॉर्म। वर्ष 2021 में होने वाली मैट्रिक और इंटरमीडिएट की परीक्षा को लेकर रजिस्ट्रेशन फॉर्म भरने की प्रक्रिया जारी है, जो बिना फाइन के चार नवंबर तक भरा जा सकेगा। वहीं सात नवंबर तक चालान के माध्यम से बैंक में शुल्क जमा किया जा सकेगा, जबकि विलंब शुल्क के साथ 18 नवंबर तक रजिस्ट्रेशन के लिए चालान के माध्यम से शुल्क जमा करना होगा। बता दें कि रजिस्ट्रेशन की प्रक्रिया ऑनलाइन की जा रही है। उल्लेखनीय है कि मैट्रिक और इंटरमीडिएट की परीक्षा फरवरी और मार्च माह में होगी। तीन सौ रुपये विलंब शुल्क के साथ पंजीयन होगा। दूसरी तरफ नौवीं में उत्तीर्ण होने वाले विद्यार्थी भी आवेदन संबंधित पोर्टल से ही भर सकेंगे। झारखंड में चार सौ चौहत्तर नए संक्रमितों की पुष्टि हुई, जो रांची से एक सौ उनचालीस, बोकारो तिहत्तर, चतरा पाँच, देवघर बीस, धनबाद इकतीस, दुमका तीन, पूर्वी सिंहभूम इकसठ, गढ़वा पंद्रह, गिरिडीह चार, गोड्डा सात, गुमला सात, हजारीबाग तेरह, खूंटी दस, कोडरमा छः, लातेहार पाँच, लोहरदगा छः, पाकुड़ एक, पलामू इक्कीस, रामगढ़ अठारह, साहेबगंज छः, सरायकेला तीन, सिमडेगा दस और पश्चिमी सिंहभूम से दस मिले हैं। झारखंड में कुल संक्रमितों की संख्या एक लाख एक हज़ार सात सौ इकसठ है, जबकि पंचानवे हज़ार पाँच सौ पचहत्तर लोग स्वस्थ हुए और आठ सौ चौरासी की मृत्यु हो गई। भारत में कुल संक्रमितों की संख्या इक्यासी लाख बयासी हज़ार आठ सौ इक्यासी है, जबकि चौहत्तर लाख नवासी हज़ार दो सौ तीन लोग स्वस्थ हुए और एक लाख बाईस हज़ार एक सौ उनचास की मृत्यु हो गई। भारत में नए केस छियालीस हज़ार सात सौ पंद्रह मिले हैं, जबकि अंठावन हज़ार दो सौ बानवे लोग स्वस्थ भी हुए हैं। भारत में इस समय एक्टिव केस पाँच लाख सत्तर हज़ार एक सौ छः है, वहीं झारखंड में एक्टिव केस तिरपन सौ दो है।
मुख्यमंत्री ने सरदार वल्लभ भाई पटेल को किया नमन। मुख्यमंत्री hemant Soren ने शनिवार को सरदार वल्लभ भाई पटेल की जयंती पर उन्हें नमन किया। मुख्यमंत्री ने कहा कि अन्याय और शोषण के खिलाफ हमेशा आवाज़ बुलंद रखने वाले सरदार वल्लभ भाई पटेल जैसे लौह पुरुष का जीवन हम सभी देशवासियों के लिए प्रेरणादायी है। आइए आज उनकी जयंती के अवसर पर लोगों के हक अधिकार की रक्षा करने का प्रण लें। मोबाइल ऐप से मिलेगा नौवीं से बारहवीं के डिजिटल कंटेंट। झारखंड के हाई स्कूल और प्लस टू स्कूल में पढ़ने वाले नौवीं से बारहवीं के छात्र छात्राओं को अब ऐप के जरिए डिजिटल कंटेंट उपलब्ध कराया जाएगा। डीजी साथ में व्हाट्सएप के जरिए उपलब्ध कराए जा रहे डिजिटल कंटेंट अगले सप्ताह के बाद से उन्हें नहीं मिलेंगे। बता दें कि स्कूली शिक्षा और साक्षरता विभाग ने लर्निटिक्स नाम से ऐप लॉन्च करने जा रहा है। इस लर्निटिक्स ऐप में नौवीं से बारहवीं क्लास के लिए अलग अलग सभी विषयों और सभी चैप्टर के कंटेंट उपलब्ध रहेंगे। इससे छात्र छात्रा हर दिन किसी भी विषय के किसी भी चैप्टर को पढ़ सकेंगे। बता दें कि लर्निटिक्स ऐप में नौवीं से बारहवीं के सभी विषय के हर चैप्टर के कुल बीस हजार प्रश्नों का प्रश्न बैंक भी होगा। अवैध हथियार लेकर चलने वाले अपराधियों को बिना संकोच मार गिराए डीजीपी। झारखंड पुलिस के डीजीपी एमवी राव ने शनिवार को कहा है कि हथियार लेकर चलने वाले अपराधियों को मार गिराने में पुलिस कर्मी तनिक भी संकोच न करे। उन्होंने कहा कि अपराधियों को मार गिराने वाले पुलिसकर्मियों को प्रोटेक्शन मिलेगा। गुमला सर्किट हाउस में मीडिया से बात करते हुए डीजीपी ने घाघरा में रांची सेंट जेवियर्स की छात्रा ममता खाखा और उनके भाई संजीव रंजन की हत्या को जघन्य और क्रूरता अपराध करार दिया। झारखंड में युवा प्रवासियों को संगठन से जोड़ रहे नक्सली। झारखंड में भाकपा माओवादी संगठन द्वारा खुद को मजबूत करने की लगातार कोशिश हो रही है। कैडरों की कमी को पूरी करने के लिए भाकपा माओवादी द्वारा गांव-गांव में लौटे प्रवासी मजदूरों को संगठन से जोड़ने का प्रयास किया जा रहा है। भाकपा माओवादी ने चाईबासा से लेकर भाकपा माओवादी के वर्चस्व वाले गढ़वा के बूढ़ा पहाड़ इलाके तक गांवों में प्रवासियों को संगठन से जोड़ने की नसीहत दी। छात्रवृत्ति फर्जीवाड़ा। जिला कल्याण विभाग ने इस मामले की जांच शुरू कर दी है। संत जेवियर मिशन स्कूल बरवाड़ा की ओर से कल्याण विभाग को आईडी पासवर्ड के लिए आवेदन दिया गया था। इसमें you dash code की जानकारी दी गई थी। मामले में स्कूल के घनश्याम साव का कहना है कि मेरे स्कूल के नाम पर कई तरह का फर्जीवाड़ा किया गया है। हम लोगों ने एसओ के माध्यम से जिला कल्याण विभाग में इस संबंध में जानकारी दी है। रविवार को अस्थायी थाने में इस संबंध में सूचना देते हुए एफआईआर दर्ज कराने का अनुरोध करेंगे।
दीपक प्रकाश के खिलाफ देशद्रोह का केस दर्ज। झारखंड में दो महीने के अंदर भाजपा की सरकार होने का दावा करने के मामले में राज्यसभा सांसद और झारखंड के प्रदेश भाजपा अध्यक्ष दीपक प्रकाश के विरुद्ध दुमका टाउन थाना में देशद्रोह का केस दर्ज कराया गया है। बता दें कि दुमका जिला कांग्रेस कमेटी के अध्यक्ष श्यामल किशोर सिंह की लिखित शिकायत पर दुमका टाउन थाना में दीपक प्रकाश के विरुद्ध भारतीय दंड विधान की धारा 504, 508, 120 बी और 124 ए के तहत प्राथमिकी दर्ज की गई है। रांची उपायुक्त ने दिए कई दिशा निर्देश। रांची के उपायुक्त छवि रंजन ने शनिवार को कस्तूरबा गांधी आवासीय विद्यालय और झारखंड बालिका आवासीय विद्यालय में नामांकन को लेकर जिला स्तरीय समिति की बैठक की। बैठक में कस्तूरबा गांधी आवासीय विद्यालय में नामांकन के लिए प्रखंडवार प्रस्तावित सूची पर विचार विमर्श किया गया। उपायुक्त ने विभिन्न प्रखंडों से वर्गावार आई सूची की समीक्षा करते हुए आवश्यक दिशा निर्देश दिए। बैठक के दौरान उपायुक्त ने विधायक, सांसद, विधायक प्रतिनिधियों से कहा कि वे अपने क्षेत्र से किसी योग्य बालिका का नामांकन के लिए नाम सूची में जुड़वाना चाहते हैं तो बताएँ। राज्यपाल ने नक्सली हमले में घायल जवानों का जाना हाल। राज्यपाल द्रौपदी मुर्मू शनिवार को लोहरदगा में नक्सली हमले में घायल दो जवानों को देखने मेडिका अस्पताल पहुँची और उन जवानों के स्वास्थ्य की जानकारी ली। उन्होंने कहा है कि उन्हें विश्वास है कि शीघ्र ही हमारे वीर जवान स्वस्थ होंगे। उल्लेखनीय है कि लोहरदगा के नक्सल प्रभावित क्षेत्र सेरेदांग में शुक्रवार को नक्सली मुठभेड़ में दो जवान घायल हो गए थे। राष्ट्रीय एकता दिवस पर पुलिस ने निकाला मार्च पास्ट। रामगढ़ जिला में राष्ट्रीय एकता दिवस पर पुलिस विभाग ने मार्च पास्ट किया। शनिवार को सुभाष चौक से पुलिस लाइन तक मार्च पास्ट निकाला गया। इस मौके पर मौजूद एसडीपीओ अनुज उरांव ने कहा कि यह मार्च पास्ट शहीदों के सम्मान में आयोजित किया गया है। देश में जितने पुलिसकर्मी शहीद हुए हैं, उन्हें श्रद्धांजलि अर्पित की गई। धन्यवाद।